GIT के ऑनलाइन क्लास में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग को देखना है सप्लाई इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस। देखिए, अभी तक जो भी एंट्री किया, अभी तक हम लोगों ने जो भी एंट्री किया उसमें आइटम के रेट भरने के बाद टैक्स हमने अलग से लगाया। लेकिन अभी अगर कोई ऐसा सिनेरियो आ जाए जिसके रेट में टैक्स पहले से इंक्लूड हो, जहां पर जो रेट हम भर रहे हैं उस रेट में टैक्स पहले से जुड़ा हुआ हो, तो उसे बोलते हैं सप्लाई इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस। जैसे अभी आप देखिए, जैसे मान लीजिए कि कोई आइटम है और उस आइटम का दाम है सौ रुपए। एज्यूम करो किसी आइटम का प्राइस है सौ रुपए और इस पे सरकार ने जीएसटी लगा रखा पांच परसेंट, तो पांच परसेंट जीएसटी के हिसाब से इस पर टैक्स आ जाएगा कितना, पांच रुपए। तो इस आइटम का टोटल प्राइस कितना हो जाएगा, एक सौ पांच रुपए। तो इसको हम दो तरीके से सेल कर सकते हैं। हम या तो ये बोल सकते हैं कि सौ रुपए प्लस पांच परसेंट जीएसटी, या हम ये बोल सकते हैं एक सौ पांच रुपए इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेज, टैक्स जोड़कर एक सौ पांच रुपए। तो रेट हमारे दो यहाँ पर है। ये जो रेट है वो आइटम का बेसिक रेट कहलाता है और ये जो रेट है उसमें टैक्स पहले से जुड़ा हुआ है। तो अभी कोई ऐसा क्वेश्चन हो जिसके रेट में टैक्स पहले से ही इंक्लूड हो, जिसके रेट में टैक्स पहले से ही जुड़ा हो, तो ऐसी ट्रांजैक्शन की एंट्री करने के लिए हमें इस फीचर का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे ट्रांजैक्शन की एंट्री करने के लिए किया जाता है जिसके रेट में टैक्स पहले से ही इंक्लूड हो, रेट पहले से ही जुड़ा हो। बात समझ में आया ना? ऐसे ट्रांजैक्शन की एंट्री करने के लिए इस फीचर का इस्तेमाल किया जाता है जिसके रेट में टैक्स पहले से ही जुड़ा। ठीक है, तो कैसे होगा? सबसे पहले हम लोग विंडो डी से मिनिमाइज किए। मिनिमाइज करने के बाद टैली के आइकन पर डबल क्लिक किए। और यहाँ पर हमें जाना है वाउचर में, और वाउचर में जाने के बाद एफ एट से सेल्स वाउचर में जाना है। तो हम वाउचर में आ गए और यहाँ से आ गए सेल्स वाउचर में। ट्रांजैक्शन अगर देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि जो हम अगला ट्रांजैक्शन करने जा रहे हैं वो ट्रांजैक्शन है एज ऑन फर्स्ट जुलाई 2020 sold one piece of Lenovo G fifty six desktop to computer care, rate तीस हजार रुपए, invoice number B to B zero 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 four.
तो हम सेल किसको करने जा रहे हैं? Computer केयर को। चूंकि Computer केयर का जीएसटी नंबर पहले से है, यह पार्टी कैसी है? यह पार्टी रजिस्टर्ड है। और हम जानते हैं किसी रजिस्टर्ड डीलर को अगर हम सेल करते हैं तो वह सेल हमारा क्या कहलाता है? बी टू बी। वह सेल हमारा बी टू बी कहलाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, जब वाउचर को ओपन करेंगे तो हमसे पूछेगा बी टू बी या बी टू सी, तो हम बी टू बी सेलेक्ट कर लेंगे। और Computer केयर लोकल पार्टी है इसलिए हम यहाँ से इसको लोकल सेलेक्ट कर लेंगे। पार्टी का नेम रख देंगे Computer केयर, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट। अब यहाँ पर देखिए रेट का कॉलम जो है सिंगल केवल रेट का कॉलम एक जगह दिख रहा है, तो यहाँ पे हमें क्या भरना होता है? बेसिक रेट, और उस रेट के बाद टैक्स हमें अलग से लगाना होता है। लेकिन अगर कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए जिसके जिसमें रेट में टैक्स पहले से ही जुड़ा हो, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, ऐसे ट्रांजेक्शन की एंट्री करने के लिए हमें सबसे पहले कॉन्फ़िगर में जाना होगा और यहाँ एक ऑप्शन आता है provide rate inclusive of tax for stock item, इसे करना होगा यस, और कंट्रोल ए से कर लेना होगा एक्सेप्ट। ऐसा करने से इस रेट के बगल में एक रेट और आ जाएगा और यहाँ लिखा रहेगा इंक्लूसिव ऑफ टैक्स। इस रेट के बगल में एक रेट और आ जाएगा और यहाँ लिखा रहेगा इंक्लूसिव ऑफ टैक्स। अब हम आइटम सेलेक्ट कर लेंगे। हमारे केस में जो आइटम है वो है Lenovo G fifty six desktop। तो हम क्या करेंगे, यहाँ आइटम सेलेक्ट कर लिया Lenovo G fifty six desktop, ठीक है। इंटर किया, इंटर करने के बाद गोडाउन सेलेक्ट कर लिया, शॉप क्वांटिटी वन, और यहाँ रेट जहां लिखा इंक्लूसिव ऑफ टैक्स इसमें भर देंगे इसका रेट कितना है तीस हजार। तो तीस हजार में टैक्स पहले से जुड़ा हुआ है। जैसे तीस हजार लिखकर इंटर करेंगे ऑटोमेटिक यहाँ पच्चीस हजार चार सौ तेईस रुपये तिहत्तर पैसे आ जाएगा। ये जो रेट उठा रहा है ये रेट क्या है, ये बेसिक रेट है। और तीस हजार जो रेट है वो क्या है, टैक्स जोड़कर, यानी इस आइटम का टैक्स जोड़कर रेट कितना है तीस हजार, और बिना टैक्स का बेसिक जो रेट है वो पच्चीस हजार चार सौ तेईस रुपये तिहत्तर पैसे। अब अगर पच्चीस हजार चार सौ तेईस रुपये तिहत्तर पैसे में अट्ठारह परसेंट जोड़ेंगे तो ऑटोमेटिक यही तीस हजार रुपये की वैल्यू आ जाएगी। इंटर करेंगे और आप ध्यान दीजिए तो जब देखो, जब हमने इस आइटम पे सेंट्रल टैक्स लगाया और स्टेट टैक्स लगाया, राउंड अप वगैरह करने के बाद इसकी टोटल वैल्यू कितनी आ रही है तीस हजार, क्योंकि आइटम का जो रेट है वो कितना है तीस हजार टैक्स जोड़कर।
इसलिए टोटल वैल्यू कितनी आ रही है? तीस हजार। तो ऐसा केस अगर कोई आया जहां पर रेट में टैक्स पहले से ही जुड़ा हो, जिसमें आइटम के रेट में ही टैक्स पहले से जुड़ा हो, तो वहां पर इस फीचर का इस्तेमाल करते हैं। इस फीचर को इनेबल करने के लिए कॉन्फ़िगर में जाना होता है और एक ऑप्शन मिलेगा provide rate inclusive of tax for stock item, इसे करेंगे हम यस। और यस करने के बाद जब हम चेक करेंगे तो हमारा जो टैक्स जो रेट होगा वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। एक तो हमारा सिंपल रेट लिखा रहेगा और रहेगा रेट इंक्लूसिव ऑफ टैक्स, एक रहेगा रेट इंक्लूसिव ऑफ टैक्स। तो टैक्स जोड़कर जो रेट है वो रेट हम यहाँ पे भर देंगे तो हमारा काम हो जाएगा। और इसको हम कर लेंगे यहाँ से एक्सेप्ट, हो जाएगा। इसको हम यहाँ से कर लेंगे एक्सेप्ट। यहाँ प्रीव्यू देख रहा है, अगर बिल को प्रिंट करना है तो प्रीव्यू चेक कर लेंगे। अगर आपको लग रहा है प्रीव्यू में सारी इंफॉर्मेशन सही तरीके से आ गई है तो डायरेक्टली हम क्या करेंगे, स्किप से वापस आएंगे और प्रिंट बटन पे क्लिक कर देंगे, इनवॉइस हमारा प्रिंट होके निकल आए। तो इस तरह से हम कोई भी एंट्री करेंगे, ऐसी एंट्री जिसके रेट में टैक्स हमारा पहले से ही इंक्लूड हो जुड़ा। अब नेक्स्ट हम लोग को देखना है सेल ऑफ एसेट्स। एसेट्स मतलब क्या होता है, हमारे बिजनेस में जो भी एसेट्स हैं, संपत्तियां हैं, अगर उसको हम सेल करेंगे तो कैसे करेंगे। तो ध्यान दीजिए, किसी भी एसेट्स को सेल करने से पहले उस पर डिप्रिसिएशन हमको चार्ज करना होता है, उस पर हमें डिप्रिसिएशन चार्ज करना होता है। डिप्रिसिएशन क्या होता है, किसी भी एसेट्स के मूल्य में होने वाली कमी को ही डिप्रिसिएशन कहलाते हैं। किसी भी एसेट्स के मूल्य में होने वाली कमी ही क्या कराता है, डिप्रिसिएशन। यानी समय के साथ साथ अगर किसी एसेट्स के मूल्य में कमी हो रही है, वो जितने रुपए की कमी हो रही है वही अमाउंट ही हमारा क्या कहलाएगा, डिप्रिसिएशन। देखो, प्रायः एसेट्स को सेल करने से पहले करने के लिए जनरल वाउचर का प्रयोग किया जाता है। जनरली हम क्या होता है, जनरल वाउचर का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इस मोड का प्रयोग करके हम सेल्स वाउचर में ही एसेट्स को सेल कर सकते हैं। हम सेल्स वाउचर में एसेट्स को सेल कर लेंगे, लेकिन किसी भी एसेट्स को सेल करने से पहले उस पर उस पर डिप्रिसिएशन चार्ज करना जरूरी होता है, जिससे एसेट्स को सेल करने से होने वाले प्रॉफिट या लॉस को बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड किया जा सकता है। बात समझ में आ रहा ना? जैसे मान लो एग्जांपल दे रखा है, एज ऑन सेकेंड अप्रैल दो हजार इक्कीस computer has been sold for rupees twenty five thousand to Computer Empire. हमने Computer एम्पायर को जो हमारा Computer था उसको सेल कर दिया।
ठीक है, उसको हमने क्या कर दिया, सेल कर दिया। अब depreciation has been charge rupee at the rate ten percent P A, P A मतलब पर एनम, सालाना, सालाना डिप्रिसिएशन कितना है, दस percent. Before selling of fix assets you have to calculate written down value of computer, यानी सेल करने से पहले हमें Computer का रिटन डाउन वैल्यू निकालना पड़ेगा, यानी डिप्रिसिएशन चार्ज करके लगा हटाना पड़ेगा। It help to calculate profit and loss on sale of fix asset. इससे क्या होता है कि एसेट्स को सेल करने पर होने वाले प्रॉफिट या लॉस को के बारे में पता चलता है कि इस एसेट्स को सेल करने पर हमको प्रॉफिट हुआ या लॉस। फिर दे रखा है, देखो हमने क्या किया, हमने पच्चीस हजार में Computer अपना सेल किया, लेकिन सेल करने से पहले हमें क्या लगाना है, डिप्रिसिएशन। और डिप्रिसिएशन कितना है, दस परसेंट सालाना, यानी सौ रुपए का वस्तु है तो साल भर बाद उसकी कीमत कितनी रह जाएगी, नब्बे रुपए, क्योंकि दस परसेंट तो डिप्रिसिएशन लग जाएगा, तो दस परसेंट उसका दाम क्या हो जाएगा, घट जाएगा, और उसका दाम कितना बचेगा, नब्बे रुपए। उसी तरह ये Computer है जिसकी कीमत है पच्चीस हजार रुपए, Computer जिसकी कीमत कितनी है, पच्चीस हजार रुपए। लिखा है computer has been sold for twenty five thousand to computer empire, और इस पर डिप्रिसिएशन कितना है, दस परसेंट। तो सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा इस Computer को हमने खरीदा कब और बेचा कब, उसके बीच में डिस्टेंस कितना है, कितना गैप है, और उस हिसाब से उस पर डिप्रिसिएशन लगाना पड़ेगा। डिप्रिसिएशन लगाने के बाद हमको पता चलेगा इस Computer को सेल करने पर हमारा प्रॉफिट हो रहा है या लॉस। देखो यहाँ दे रखा create ledger depreciation under group indirect expense and profit for provision for depreciation under group provision. दो लेजर हमको बनाना है, एक लेजर बनाना हमको डिप्रिसिएशन के नाम से जिसका ग्रुप हो जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंस, और दूसरा हमको लेजर बनाना है प्रोविजन फॉर डिप्रिसिएशन और इसका ग्रुप क्या हो जाएगा, प्रोविजन। दो लेजर हमको बनाने हैं। तो चलिए सबसे पहले हम दो लेजर बना लेते हैं, जैसा सा नोट्स में दे रखा है। तो हमने डिप्रिसिएशन का लेजर बना लिया, इसको कर लिया हमने कॉपी, और कॉपी करने के बाद लेजर बनाने के लिए हम यहाँ से वापस आ गए, हम आ गए क्रिएट में, और क्रिएट में आने के बाद लेजर में डिप्रिसिएशन, डिप्रिसिएशन को रखना है अंडर ग्रुप किसमें, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, और इस पर जीएसटी को कर देंगे नॉट अप्लीकेबल। ये पहला लेजर हो गया। दूसरा लेजर हमारा प्रोविजन फॉर डिप्रिसिएशन, इसको हम सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करके हम इसको कर लेंगे कॉपी, और कॉपी करके इसका लेजर बनाएंगे प्रोविजन फॉर डिप्रिसिएशन। इसका ग्रुप हो जाएगा अंडर ग्रुप क्या हो जाएगा, प्रोविजन। प्रोविजन का जो ग्रुप होगा वो प्रोविजन ही होगा।
दो हो गया। तीसरा एक लेजर और बनाना है, नीचे दे रखा है, उस लेजर का नाम है loss on sale of assets, यानी एसेट्स को सेल करने पर होने वाला लॉस। इसको हम करेंगे कॉपी और इसको भी हम बना लेंगे और इसको रखेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंस में। ठीक है, तो ये तीन लेजर हमने बना लिया। अब पूरा सिनेरियो समझिए ध्यान से। लिखा, लिखा है एसेट्स वेयर परचेज इन मई 2020। इस Computer को हमने मई 2020 में खरीदा था और नवंबर 2020 में सेल कर दिया। तो कितना दिन यूज किया? सिक्स महीने। तो डिप्रिसिएशन कितना लगेगा? छह महीने का। खरीदा कितने में था? तीस हजार का। इसको हमने परचेज किया था तीस हजार रुपए का। तो तीस हजार का जो है जब दस परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा तीन हजार रुपए, यानी पूरे साल का डिप्रिसिएशन कितना हो गया? तीन हजार। और छह महीने का निकालेंगे तो डिप्रिसिएशन हो जाएगा पंद्रह सौ। वही यहाँ निकाला गया है। कैसे निकाला गया है? पहले किया गया तीस हजार गुणे दस बटा सौ। क्यों? क्योंकि सालाना डिप्रिसिएशन कितना है? दस परसेंट। और हम छह महीने के लिए निकाल रहे हैं, इसलिए यहाँ कर दिए छह बटा बारह। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? डिप्रिसिएशन हमारा टोटल कितना हो जाएगा? पंद्रह सौ। यानी अगर इसको हमने तीस हजार में खरीदा था तो छह महीने बाद इसका दाम कितना होना चाहिए? अट्ठाईस हजार पांच सौ। लेकिन हमने सेल कितने में किया? पच्चीस हजार का। तुम्हारा लॉस कितना हुआ? पैंतीस सौ रुपए का। लॉस कितना हुआ? पैंतीस सौ रुपए का। डिप्रिसिएशन हटाने के बाद लॉस कितना हुआ? पैंतीस सौ रुपए का। तो ये सारा चीज हम लोगों को रिकॉर्ड करना है। कैसे करेंगे? देखो यहाँ पे दे रखा है। सबसे पहले आप जनरल वाउचर ओपन करिए, डेबिट करिए Computer एम्पायर को पच्चीस हजार से, फिर डेबिट करिए प्रोविजन फॉर डिप्रिसिएशन को पंद्रह सौ से, फिर डेबिट करिए loss on sales of assets को, इसको पैंतीस सौ में, और फिर Computer को करिए टोटल कितना? तीस हजार। तो देखिए अभी हम वापस आए एस्केप से और अपने सिस्टम का बैलेंस शीट चेक करें। हम आ गए बैलेंस शीट में और यहाँ अल्ट के साथ एफ वन बटन जब प्रेस करेंगे तो यहाँ पे Computer हमको दिखाई देगा कितने का? तीस हजार रुपए का। Computer दिखेगा यहाँ कितने का? तीस हजार रुपए का। लेकिन जब इस Computer को हम सेल कर देंगे तो Computer लिस्ट से क्या हो जाएगा? गायब। तो कैसे होगा? चलिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हमें आना होगा टैली में, और टैली में आने के बाद वाउचर्स में, और वाउचर्स में आने के बाद एफ सेवन बटन दबाएंगे जनरल वाउचर के लिए। तो यह है एफ सेवन से जनरल वाउचर। अब डेबिट करेंगे, सबसे पहले हम डेबिट करेंगे Computer एम्पायर को। कितने रुपए में सेल कर रहे हैं? पच्चीस हजार।
किसका Phone बज रहा है? फिर डेबिट करेंगे हम, डेबिट हो जाएगा प्रोविजन फॉर डिप्रिसिएशन। कितना डिप्रिसिएशन आया था? पंद्रह सौ रुपए, इसलिए पंद्रह सौ रुपए हम यहाँ भर देंगे। फिर हम डेबिट करेंगे यहाँ पर, डेबिट यहाँ करेंगे और डेबिट होगा loss on sale of assets, assets को सेल करने पर होने वाला नुकसान कितना? पैंतीस सौ रुपए, और क्रेडिट कर देंगे Computer को, और इसको हम कर लेंगे एक्सेप्ट। ऐसा करने के बाद जब दोबारा हम बैलेंस शीट चेक करेंगे तो चूंकि Computer में सेल कर दिया इसलिए इस लिस्ट से हमारे क्या हो जाएगा, ये गायब हो जाएगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो। बात समझ में आ रहा ना? Computer हमारे लिस्ट से गायब हो जाएगा। अब हमें एक जनरल एंट्री और करना पड़ेगा। हम जनरल वाउचर में जाएंगे और डेबिट करेंगे प्रोविजन के अकाउंट को। प्रोविजन को बनाया था हमने ना, तो हम डेबिट करेंगे प्रोविजन, सॉरी हम डेबिट करेंगे यहाँ पे डिप्रिसिएशन को। कितने रुपए से डिप्रिसिएशन कितना लगा था? पंद्रह सौ, और क्रेडिट कर देंगे प्रोविजन फॉर डिप्रिसिएशन को और इसको कर लेंगे एक्सेप्ट। दोनों एंट्री करने के बाद जब हम बैलेंस शीट चेक करेंगे, सॉरी हम चेक करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये दोनों डिप्रिसिएशन आपको, दोनों खर्चे आपको दिखाई देंगे। डायरेक्ट एक्सपेंस में आप आएंगे तो देखो यहाँ डिप्रिसिएशन भी पंद्रह सौ रुपये लगा है और ये पैंतीस सौ रुपए का जो लॉस हुआ वो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है। ये देखो, यानी आपका डिप्रिसिएशन भी चार्ज हो गया पंद्रह सौ रुपए का, और जो एसेट्स को सेल करने पे होने वाला नुकसान है पैंतीस सौ रुपए वो भी यहाँ पे क्या हो रहा है, शो हो रहा है। तो आपको बिल्कुल स्क्रीनशॉट देखना है और देख कर एंट्री कर देना, जैसे ऐसे यहाँ पे दे रखा है। ये यहाँ डिप्रिसिएशन दिखाएगा पंद्रह सौ का, loss on sale of assets दिखाएगा पैंतीस सौ रुपए। हो जाएगा, कोई दिक्कत इसमें? तो ये चीज दोनों आपको चेक करना है। यहाँ डिप्रिसिएशन भी आपको चेक करना है और यहाँ loss on sale of assets करना है, ये भी चेक करना है। ये दोनों चीजों में आपकी ये वैल्यू आनी चाहिए, ठीक है? हो जाएगा। क्या हुआ? नहीं, डेबिट नोट अब कल बताएंगे क्योंकि बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो आज आपको सिर्फ इतनी ही एंट्री करनी है, सप्लाई इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस और loss on sale of assets. सिर्फ दो हेडिंग करिए, रहने दीजिए, तीसरा रहने दीजिए, तीसरा कल बताएंगे।